जैसे कि I mentioned earlier कि Capital Structure के थ्रू आपको काफ़ी सारे, अगर आपने बहुत अप्रोप्रिएटली तमाम फैक्टर्स को मद्देनज़र रख के capital structure of a firm define किया है, तो उससे आपको बहुत से जो फ़ायदे मिल रहे हैं उनमें एक अहम फ़ायदा ये है कि आप अपनी कॉस्ट को रिड्यूस कर सकते हैं। और वो कॉस्ट कैसे रिड्यूस हो सकती है, उसमें क्या है कि जो भी आपके, आपके सेक्टर जिसमें आप ऑपरेट कर रहे हैं अपने बिजनेस के थ्रू, उसकी जो टैक्स की पॉलिसी है या हुकूमत ने कोई सब्सिडीज़ दे रखी हैं, उनको आप बहुत इफ़ेक्टिवली Capital Structure को इस तरह से डिफ़ाइन कर सकते हैं कि आप टैक्सेस का कम से कम अज़ कम आपको टैक्सेस देने पड़े और सब्सिडीज़ अगर गवर्नमेंट दे रही है उस पर्टिकुलर सेक्टर में तो आप उसको ज़्यादा से ज़्यादा ले सकें। एक और अहम फ़ायदा जो आपको पहुंच सकता है that is कि आप अपने फाइनेंशियल डिस्ट्रेस की कॉस्ट को कम कर सकते हैं। और फाइनेंशियल डिस्ट्रेस क्या होती है? Financial distress is basically the condition जिसमें कंपनी इतना रेवेन्यू, कोई ऐसी सिचुएशन में बैठी हुई है कि वो इतना रेवेन्यू जनरेट नहीं कर सकती या इनकम इतनी जनरेट नहीं कर सकती क्योंकि कि उससे वो अपने सारे फाइनेंशियल ऑब्लिगेशंस को फुलफिल कर सके। का मतलब है कि उसके फाइनेंशियल जो पोजीशन है वो अच्छी नहीं है। तो if there is a firm जो कि किसी ऐसी सूरत हाल में बैठी हुई है, it could be because of any any reasons, कोई भी इंटरनल या एक्सटर्नल वजह की वजह से कोई भी ऑर्गेनाइजेशन के ऊपर ऐसा कोई बुरा वक्त आ सकता है कि जिस पे वो अपने कोई भी फाइनेंशियल ऑब्लिगेशंस को उसको फुलफिल करना थोड़ा दिक्कत हो रहा है कि उसके पास कैश फ्लो पूरा नहीं है किसी एक सर्टन टाइम के ऊपर, इसका मतलब है वो फाइनेंशियल डिस्ट्रेस की सूरत हाल में है। तो टेक्निकली हम ऐसी सिचुएशन में अगर फर्म बैठी हो कि वो अपने फाइनेंशियल ऑब्लिगेशंस को फुलफिल नहीं कर सक रही, अपने सारे खर्चे जो मुतय्यन हुआ हुआ वक्त उसके अकॉर्डिंगली पे नहीं कर सक रही, तो इसका मतलब है कि वो फाइनेंशियल डिस्ट्रेस में है। तो फाइनेंशियल डिस्ट्रेस का नुकसान होता है ये कि लोग जो हैं वो फिर रिलक्टेंट हो जाते हैं उस पर्टिकुलर फर्म के साथ या उस पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन के साथ बिजनेस करने में कि वो पहले से अपने ऑब्लिगेशंस को फुलफिल नहीं कर पा रही। तो अगर आप अपने Capital Structure को बहुत बेहतर तरीके से, मुनासिब तरीके से, मौजू तरीके से डेवलप कर लेते हैं, तो उससे क्या हो सकता है, आप अपने ये जो फाइनेंशियल डिस्ट्रेस की जो कॉस्ट है उसको आप कट कर सकते हैं कि आपने अपने जो हाई फिक्स्ड एक्सपेंसेस हैं, जैसे ओवरहेड है, आपके एम्प्लॉयज़ के सैलरी हैं, कोई इलिक्विड एसेट्स हैं या रेवेन्यूज़ जो सेंसिटिव इकोनॉमिक, वो रेवेन्यूज़ जो कि इकोनॉमिक फ्लक्चुएशंस की वजह से सेंसिटिव हैं और वो कम कमी बेशी उनको इकोनॉमिक फ्लक्चुएशंस की वजह से आ सकती है, इन तमाम चीज़ों को आप रेगुलेट कर सकते हैं through developing an an appropriate और अ बेटर Capital Structure. और when we look at this concept of distress cost, तो फाइनेंशियल डिस्ट्रेस मैंने एक्सप्लेन किया। फाइनेंशियल डिस्ट्रेस वो सूरत हाल है।
जब कोई भी बिजनेस एंटिटी या फर्म अपने फाइनेंशियल ऑब्लिगेशंस को आसानी के साथ फुलफिल करने से कासिर है तो उस पर उसको कॉस्ट बियर करना पड़ता है कि ओवरऑल जो जो लोग उसके साथ बिजनेस कर रहे होते हैं वो थोड़ा सा घबरा जाते हैं कि ये थोड़ी इसको फाइनेंशियल मसाइल चल रहे हैं, इसलिए हम इसके साथ बिजनेस करने में थोड़ा रिलक्टेंट हो जाते हैं। तो अगर आप अपने फाइनेंशियल स्ट्रक्चर को या Capital Structure को इस तरह से डिफ़ाइन कर लेते हैं उस वक्त कि वो तमाम एलिमेंट्स जिनसे आपको इमीडिएट पेमेंट्स करने में दिक्कत हो रही है, आप कोई रेडी कैश डेट के फॉर्म में उठा के उनको फुलफ़िल कर लें ताकि आपका जो फाइनेंशियल डिस्ट्रेस है इसकी सूरत हाल ज़्यादा देर तक ना रह सके, आप उसको ओवरकम कर लें। Now it is important to understand कि जो फाइनेंशियल डिस्ट्रेस का कॉस्ट है वो टेंजिबल भी होता है और वो इनटेंजिबल भी होता है। टेंजिबल का मतलब ये है कि अगर आपकी फर्म की फाइनेंशियल पोजीशन स्ट्रांग नहीं है कि वो अपने जो फाइनेंशियल जो उनके आपकी जो ऑब्लिगेशंस हैं उनको वो आसानी के साथ फुलफ़िल नहीं कर सक रही है, कोई इकोनॉमिक डाउनटर्न आ गया या कोई और शॉक आया आपकी कंपनी के अंदर, कोई एडमिनिस्ट्रेशन में कोई तब्दीली आ गई है या उसका बॉस ने कोई ऐसे का स्टेटमेंट दे दिया है जिसकी वजह से लोग पैनिक कर गए हैं कि हम बेचने जा रहे हैं, कुछ भी इस तरह की बात। तो उससे क्या होता है कि जो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हैं, जिन इदारों से आपने मुख्तलिफ मुश्किल वक्त में पैसे बोरो करनी होती हैं, वो फिर इस तरह की फर्म्स के लिए जो कि फाइनेंशियल डिस्ट्रेस में हों उनको वो हायर इंटरेस्ट रेट चार्ज करती हैं कि अभी उनको लग रहा है कि ये थोड़ा मुश्किल में है तो हमें ये रीपे नहीं कर पाएंगे, तो उनके लिए वो शरह सूद को बढ़ा देते हैं। तो अगर आप बेहतर तरीके से अपने Capital Structure को डिफ़ाइन करते हैं तो आप इस तरह की जो कॉस्ट होती हैं जिनको हम टेंजिबल कॉस्ट बोल रहे हैं फाइनेंशियल डिस्ट्रेस का, उसको आप मिनिमाइज़ कर सकते हैं। और जो डिस्ट्रेस है उसका कॉस्ट इनटेंजिबल भी हो सकता है। इनटेंजिबल जैसे कि मैंने आपको बताया कि उससे क्या हो रहा है, लोग ट्रस्ट नहीं कर रहे, आपके साथ बिजनेस करने में रिलक्टेंट हैं, और साथ ही में जो आपके एम्प्लॉयज़ हैं उनका मोरल डाउन हो गया कि यहाँ मुझे तनख्वाह टाइम पे नहीं मिल रही, अभी आगे क्या होगा, वो पैनिक हो जाते हैं, या उसकी वजह से उनका प्रोडक्टिविटी कम हो गया, उन्होंने काम में जोश व खरोश उनका कम हो गया है। और इस तरह की जो हालात हैं उसको भी आप अगर आपने मौजूद तरीके से अपनी Capital Structure को डिफ़ाइन किया हुआ है तो आप इन तमाम तरह के एक्सपेंसेस को, टेंजिबल कॉस्ट को, इनटेंजिबल कॉस्ट को कट कर सकते हैं।